किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी। इस बाग की स्थापना मैंने 2018 जून 25 को की थी। जब मैंने इस बाग की स्थापना की तो मुझे कई बातों का पता नहीं था और मुझसे भी कुछ गलतियां हुई और सब गलतियों को मैंने एक लेख के रूप में लिखा है और उन सबको वीडियो के माध्यम से सब किसान भाइयों के लिए मैं प्रस्तुत कर रहा हूं। किसान साथियों, जब मैंने इस बाग की स्थापना की थी तो मैंने ये पेड़ थे, इसमें लगभग ये डेढ़ एकड़ का बाग है और मैंने इसमें 1500 पेड़ लगाए थे। 1500 पेड़ मैंने 8 बाई 5 फीट की दूरी पर लगाए थे, जो कि सघन और अति सघन के बीच की दूरी होती है। इसमें मैंने तीन वैरायटी का चयन किया था, जो मैं मलिहाबाद से गंगा नर्सरी से पौधे लाया था। मैंने उनसे तीन प्रकार के पौधे मांगे थे, एक ललित, दूसरा मांगा था मैंने जी विलास और तीसरा मांगा था एल फोर्टी नाइन। अब हमारे से कहाँ कहाँ क्या क्या गलतियाँ हुई, मैं उन सब गलतियों को बताऊंगा। चूँकि वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए इसे मैंने कई भागों में प्रस्तुत करने का निर्णय किया है। तो अगर एक बार गलती हो जाए तो और वो हमें एक या दो साल के बाद पता चले तो हमें नुकसान तो होता ही है। कुछ किसान साथी इतने परेशान हो जाते हैं कि वो बाग का बाग भी उखाड़ देते हैं। तो आइए शुरू करते हैं पहले भाग में कौन सी तीन गलतियां हमने की। किसान साथियों, पहली गलती है कि आपकी सही दूरी का चुनाव। आप देखिए, जहां मैं खड़ा हूं तो मेरे ये बाईं तरफ पूर्व दिशा है और दाईं तरफ मेरे पश्चिम दिशा है, और जिस तरफ मेरा चेहरा है ये दक्षिण की दिशा है और मेरे पीछे उत्तर की दिशा है। एक होती है सामान्य दूरी, जिसमें हम 20 बाई 20 फीट पर पौधे लगाते हैं या हम 15 बाई 15 पर पौधे लगाते हैं। दूसरी होती है हमारी सघन विधि। सघन विधि शुरू होती है आपकी 10 बाई 10 फीट से, यानी 3 बाई 3 मीटर से। इसमें हमारी लाइन से लाइन की दूरी भी 3 मीटर होती है, यानी 10 फीट होती है, और पौधे से पौधे की दूरी भी 10 फीट होती है।
अर्थात तीन मीटर होती है। किसान साथियों, तीसरी है मीडो बागवानी। मीडो बागवानी में ये कहा गया है कि दो मीटर बाई एक मीटर, यानी लाइन से लाइन की दूरी दो मीटर और पौधे से पौधे की दूरी की एक मीटर। किसान साथियों, ये तो मैं बता देते हैं कि प्रति पौधा एक साल बाद ही पाँच किलो अमरूद देगा या दो साल बाद पाँच किलो अमरूद देगा, और जब मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें एक ऐसा लगता है कि इससे बहुत आमदनी हो गई, लेकिन वहाँ पर कोई भी ये बात नहीं बताता कि इसमें कितनी मेहनत है और इसकी कटिंग कितनी बार हमारे को करनी पड़ेगी और कितनी हमारे लेबर का खर्चा आएगा। तो किसान साथियों, इस बात को गांठ बांध लें कि आप एक सही दूरी का चुनाव करें। मेरे को बाग लगाए हुए ये ढाई वर्ष हो चुका है। मेरी जो समझ में अब तक आया है कि सबसे अच्छी दूरी जो है वो 12 बाई 12 फीट होती है, यानी लाइन से लाइन की दूरी 12 फीट और पौधे से पौधे की दूरी 12 फीट। किसान साथियों, ये पहले देख लेना दूरी लगाने से पहले कि आपको कौन सी सही दूरी का चुनाव करना है। जो भाई स्वयं करना चाहते हैं, बहुत अच्छी तरह करना चाहते हैं, पूर्णकालिक रूप से बागवानी करना चाहते हैं, वो 10 बाई 10 से कम बिल्कुल न लगाएं। अगर आपको बहुत ज़्यादा इच्छा है 10 बाई 10 पर लगा लें, और नहीं तो 12 बाई 12 बहुत अच्छी विधि है। बहुत किसान हरियाणा और पंजाब में 12 बाई 12 की बागवानी करते हैं। तो किसान भाइयों, मेरी सबसे पहले गलती हुई कि मैंने सही दूरी का चुनाव नहीं किया। जो सघन बागवानी शुरू होती है, अगर मैं 10 बाई 10 पर भी कर लेता तब भी मेरा अच्छा फ़ायदा होता और मेरे को नुकसान से बच पाता। जो दो साल का नुकसान मैंने मैंने झेला है वो नहीं होता।
किसान साथियों।
अब आते हैं दूसरी गलती। दूसरी गलती है कि पौधे लगाने की दो विधि होती है। एक होती है आयताकार विधि और एक होती है वर्गाकार विधि। अब आप इन दोनों को समझ लीजिए। किसान साथियों, मेरी ये लाइन देखिए, ये इस लाइन से इस लाइन के बीच की दूरी यहाँ पर ये आठ फीट है। तो जो मैंने लाइन इस तरह लगाई है वो बिल्कुल एक गलत चुनाव है। आपकी ये लाइन उत्तर दक्षिण होनी चाहिए थी और मैंने पूरब पश्चिम कर दी। अब इसमें क्या खेल है कि उत्तर दक्षिण क्यों होनी चाहिए थी? जो लाइन से लाइन के बीच की दूरी है वो हमेशा उत्तर दक्षिण होना चाहिए, चूंकि पौधों को समुचित प्रकाश मिलता है। आप देखेंगे सूरज इधर से निकलता है और सर्दी में बिल्कुल सिर के ऊपर नहीं होता, थोड़ा सा दक्षिण दिशा में झुका होता है। तो जब सूरज चलता है तो प्रत्येक पौधे को भरपूर रोशनी मिलेगी और इससे आपके पौधे स्वस्थ होंगे।
तो आप लाइन से लाइन उत्तर से दक्षिण करें और पौधे से पौधा पूरब से पश्चिम लगाएं। कि अगर आपकी से लाइन के बीच की दूरी भी उतनी है जितनी पौधे से पौधे के बीच की दूरी, यानी 10 बाई 10 या 12 बाई 12 फीट पर है, तो फिर आपको ये देखने की ज़रूरत नहीं है कि आपकी लाइन उत्तर दक्षिण है या पूरब पश्चिम है। किसान साथियों, ये हुई थी दूसरी गलती। अब मैं दिखाता हूं तीसरी गलती। ध्यान से देखिए इस पौधे को। इस पौधे में ये यहाँ पर हमने जो पौधा लिया था उस समय हमें ये पता नहीं था कि हमें किस प्रकार की ग्राफ्टिंग होती है और कौन सी ग्राफ्टिंग अच्छी होती है। तो हमने एनआरची ग्राफ्टिंग लिया और एनआरची ग्राफ्टिंग में जो रूट स्टॉक होता है, जो नीचे का पौधा होता है, बीजू पौधा, उसके ऊपर जो कलम लगाई जाती है वो एक के ऊपर एक चढ़ाई जाती है। तो हमने तीसरी गलती ये की कि हमने सही ग्राफ्टिंग का चुनाव नहीं किया। चलिए हम ये भी मान लेते हैं कि ये ग्राफ्टिंग गलत नहीं होती। अब मैं आपको एक पौधा और दिखाता हूँ। ये देखिए, ये पौधा, इस पौधे में अभी भी ये निशान है। ये देखिए, ये ये अनार्ची ग्राफ्टिंग का पौधा है। आप देखेंगे कि जड़ से इसकी दूरी लगभग ये आठ इंच होगी और मैं कई पौधे अपने बाग में दिखाऊंगा कि वो एक फीट तक भी है। अगर आप अनार्ची ग्राफ्टिंग ले रहे हैं या कोई भी ग्राफ्टिंग ले रहे हैं तो ये ध्यान रखें कि वह ग्राफ्टिंग अधिक से अधिक 10 इंच या एक फीट से ऊपर नहीं होनी चाहिए, यानी कि यहाँ से ऊपर नहीं होनी चाहिए। अगर आपको ये ध्यान रखें कि सारे पौधे एक से नहीं हैं तो जब आप लगाते हैं तो उस टाइम ये ध्यान रखें कि 10 इंच पर वो ग्राफ्टिंग ज़मीन से 10 इंच पर या 8 इंच पर होनी चाहिए, उससे ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए और आपके पौधे स्वस्थ होंगे। नहीं तो जब पौधा बड़ा होगा वो हवा के झुकाव से जैसे ही ये पड़ेगी, अगर आपने इसे सहारा नहीं दिया ठीक ढंग से तो इसके टूटने का खतरा रहता है। किसान साथियों, जब आप ग्राफ्टिंग कोई भी ले लें, अगर आपने किसी तरह से दूसरी ग्राफ्टिंग ले भी ली तो ये ध्यान रखें कि पौधे को लगाते समय आप इस तरह से लगाएं कि सभी पौधों की ग्राफ्टिंग ज़मीन से एक ही ऊपर पर रहे। आपको मैं एक पौधा और दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये जो पौधा है मेरा, ये मेरा धवल का पौधा है, इस पर अमरूद हैं कुछ आए हुए, ये देखिए कितना अच्छा अमरूद है। और ये इसकी ग्राफ्टिंग थी यहाँ पर, ये देखिए ये वी ग्राफ्टिंग थी और यहाँ से पौधा चला। ये ग्राफ्टिंग, ये देखिए, ये इसका जो सिरा है ये था, और आप देखिए नीचे कितना अच्छा साफ पौधा है और यहाँ से ये मेरा चल गया और अब मैं इसे बड़े डंडे से इसको सहारा दूंगा। किसान साथियों, इस वीडियो में हमने आपको तीन सावधानियां बताई जो गलतियां मैंने की। पहला है, आप किस विधि से लगा रहे हैं इसका बहुत अच्छी तरह विश्लेषण करें और ये ध्यान दें कि क्या आप इसको इस तरह से बागवानी कर सकते हैं।
दूसरा मैंने बताया कि कौन सी विधि, आयताकार या आप वर्गाकार, 10 बाई 10, 12 बाई 12 या 12 बाई 10 या 15 बाई 12 पर लगाना चाहते हैं। अगर आप आयताकार विधि लगाते हैं तो ये ध्यान रखें कि लाइन से लाइन जो है वो आपकी उत्तर दक्षिण होनी चाहिए। और किसान साथियों, तीसरा मैंने बताया कि ग्राफ्टिंग, कोशिश करें जहां तक हो सके वेज ग्राफ्टिंग के पौधे लें। अगर आपको नहीं मिल रहे हैं वेज ग्राफ्टिंग के पौधे और आपके सामने मजबूरी है तो ये ध्यान अवश्य रखें कि उनकी ग्राफ्टिंग बहुत ऊपर नीचे न हो, यानी ऐसा ना हो कि वो ग्राफ्ट जो है ना डेढ़ डेढ़ फीट पर। किसान साथियों, मेरे पास डेढ़ डेढ़ फीट तक आ गई है। किसान साथियों, इस भाग में मैंने तीन बातें बताई, शेष बातें बताऊंगा मैं आपको अगले भाग में। देखते रहिए Amazing Kisan चैनल। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।